सो हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी। आज की इस वीडियो के अंदर हम करेंगे chapter number third current electricity को रिवाइज। इससे पहले कुछ पार्ट हम रिवाइज कर चुके हैं एंड ये बैटल बैच की आठवीं क्लास रहेगी एंड इस आठवीं क्लास के अंदर जितना चैप्टर बचता है उसको कोशिश करते हैं कि फिनिश कर देंगे। एंड इससे पहले हमने देखो ये सब चीज़ें कर ली थी। इससे पहले देखिए जितने भी ये पोर्शन है हमारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का एंड ये सब चीज़ें ये हम ख़त्म कर चुके हैं। आज हम करेंगे स्टार्ट कहाँ से, कलर कोडिंग से। बट वहाँ से स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ सीबीएसई में ये टॉपिक नहीं है, तो मैंने स्पेशली इसको मार्क भी किया हुआ है, आप देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पे मार्क किया हुआ है। एंड एक ये टॉपिक है जो कि कॉम्बिनेशन का, ये भी आपके सिलेबस में नहीं है, तो that's why घबराना नहीं है, सिर्फ स्टेट बोर्ड के बच्चों को ये वाला करना है। उसके आगे जितने टॉपिक हैं वो सारे सभी को करने हैं, सीबीएसई एंड स्टेट बोर्ड को भी, ठीक है। चलिए तो शुरू कर लेते हैं आज की क्लास को। तो कलर कोडिंग से शुरू करेंगे। कलर कोडिंग से तो कलर कोडिंग होता क्या है, देखो इन एक्चुअल क्या होता है, आपके पास रजिस्टर इस तरह का होता है, उसमें क्या होता है, कलर्स होते हैं, जैसे कि एक ये कलर है, एक ये कलर है, एक ये कलर है एंड एक ये कलर है। तो आपको क्या दिया होता है, एक टेबल होती है, ठीक है, आपके पास एक टेबल होती है जिसमें आपको क्या होता है, नंबरिंग दी होती है। जैसे कि यहाँ पे नंबरिंग है जीरो वन टू थ्री से लेकर नाइन तक है। फिर सेकंड में भी ये zero one two three nine, मतलब एक नंबरिंग आपको याद रखनी है। उसके सामने क्या क्या कलर हैं नंबरिंग के, वो यहाँ पर दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। ये कैसे याद रखने हैं, ट्रिक लिखी हुई है, कैसे लिखी हुई है, B B Roy goes to Bombay via gateway, B B Roy goes to Bombay via gateway. साथ में आपके पास एक और टेबल होता है, आपके पास एक और टेबल होता है। यहाँ पर देखिए जैसे जैसे हम ये जीरो वन टू थ्री इस तरह से लिखे जा रहे हैं, तो साथ में एक मल्टीप्लायर होगा, मतलब यहाँ पे टेन की पावर जीरो, टेन की पावर वन, टेन की पावर टू, थ्री, फोर, इस तरह से ये मल्टीप्लायर होगा, इस तरह से। तो आपको करना कुछ नहीं है, सिर्फ ये टेबल को एक बार याद कर लेना है जो बच्चे के बोर्ड में है, एंड उसके बाद ये करना है। तो होता क्या है, कलर्स दिए होंगे, कलर्स दिए होंगे तो पहले मान लीजिए आपके पास चार कलर दिए हुए हैं, फोर कलर आपको दिए होंगे, ठीक है, फोर कलर आपको दिए होंगे। तो फोर कलर में होगा क्या, फर्स्ट टू कलर तो आपको उठाने हैं इसी टेबल से, मतलब ये जो ये रो होती है जीरो वन टू थ्री ये वाले, ठीक है, हो गया। जो आपका थर्ड कलर होगा, तीसरा कलर होगा, उसको आपने मल्टीप्लायर से उठाना है। कहाँ से उठाना है, मल्टीप्लायर से उठाना है। एंड जो आपका चौथा कलर होता है, फोर्थ कलर जो होगा वो टॉलरेंस टेबल से होता है आपका। किस टेबल से होता है, टॉलरेंस टेबल से होता है, जिसके अंदर आपका क्या होता है, गोल्ड, सिल्वर और नो कलर होता है, पाँच, दस और आपका बीस परसेंट होता है, ठीक है, समझ गए। देखिए यहाँ पर दे रखा है ये गोल्ड के लिए पाँच परसेंट है, दस परसेंट है, किसके लिए, सिल्वर के लिए दे रखा है। तो इस तरह से यहाँ पे क्या हुआ है, यहाँ पे आपके पास चार कलर हैं, एक ग्रीन, एक ब्लू, एक ऑरेंज एंड लास्ट में ये कलर है आपके पास गोल्ड, गोल्ड की तरह है ये, किसकी तरह है, गोल्ड की तरह है। क्लियर है। तो आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, पहला ग्रीन कलर, तो ग्रीन कलर देखिए ये रहा एंड इसके सामने नंबर क्या है, फिफ्थ, तो फिफ्थ लिखा इन्होंने।
यहाँ पे पाँच लिखेंगे। फिर उसके बाद ब्लू है, ब्लू के लिए कौन सा कलर है, सिक्स, तो यहाँ पे सिक्स लिखेंगे। फिर अब उसके बाद जो थर्ड है वो मल्टीप्लायर से लिखेंगे। मल्टीप्लायर, मल्टीप्लायर कौन है, देखिए यहाँ पे ये कौन सा कलर है, ऑरेंज कलर है। कौन सा कलर है ये, ऑरेंज कलर है। तो ऑरेंज कलर पर चलते हैं, ये रहा ऑरेंज कलर। मल्टीप्लायर कितना है, ten raise to power three है, तो यहाँ पे ten raise to power three मतलब तीन जीरो इसने लिखी हुई है। एंड साथ में ये गोल्ड है तो गोल्ड के लिए टॉलरेंस टेबल से आ जाएगा प्लस माइनस फाइव परसेंट। तो इस तरह से आपको करना है। जिन बच्चों के बोर्ड में ये टॉपिक है तो एक बार अच्छे से देख लीजिएगा, समझा दिया गया है, रिवाइज करवा दिया गया है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आपके पास combination of resistance. Combination of resistance में क्या होता है कि आपके पास रजिस्टर, रजिस्टर दिए होंगे जो कि कॉम्बिनेशन में होते हैं, ठीक है। ये भी जो है सीबीएसई के सिलेबस में नहीं है, फिर भी स्टेट बोर्ड में तो कर लेते हैं एक बार, सभी का भला करना चाहिए भाई, ठीक है। देखिए सीरीज कॉम्बिनेशन की अगर हम बात करें और पैरेलल की अगर हम बात करें तो एक ही चीज़ मैं बोलता हूँ कि जब भी आपके पास कोई भी कॉम्बिनेशन आता है, जब भी आपके पास क्या होता है कोई कॉम्बिनेशन आता है, तो आपको बस समझ जाना चाहिए कि आपको एक रूल फॉलो करना है कि क्या चीज़ वहाँ पे डिवाइड हो रही है, क्या चीज़ वहाँ पे सेम रहती है, ठीक है। तो सीरीज़ की अगर हम बात करें तो तीन रजिस्टर यहाँ पे हमने सीरीज़ में लगाए, R one, R two, R three. इनके अक्रॉस एक वोल्टेज लगाया वी, जो आर वन के अक्रॉस we one है, we to are to के अक्रॉस एंड we three जो है वो आर थ्री के अक्रॉस है। मतलब सीरीज़ के अंदर जो आपका वोल्टेज है, सीरीज़ के अंदर जो आपका वोल्टेज है वो डिवाइड हो रहा है। क्या डिवाइड हो रहा है, वोल्टेज डिवाइड हो रहा है। क्लियर है, इतनी चीज़ समझ में आ गई कि सीरीज़ के अंदर हमारा वोल्टेज डिवाइड हो रहा है, लेकिन करंट सेम रहेगा इसमें, क्योंकि एक देखो यहाँ से करंट चला तो ये सारा करंट यहाँ से यहाँ तक सेम ही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो ईजिली आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो बस कुछ नहीं करना, जो चीज़ डिवाइड हो रही है उसको पकड़ लो, मतलब हर एक के across voltage V one, V two, V three इस तरह से है, तो टोटल वोल्टेज हम कैसे लिख सकते हैं, V one plus V two plus V three से। वी को कैसे लिख सकते हैं, according to Ohm's law I R से लिख सकते हैं। वी वन को कैसे लिख सकते हैं, I R one से लिखेंगे, और I one क्यों नहीं लिखा, क्योंकि करंट तो सेम रहेगा, तो that's why हम यहाँ पे we one को I R one लिख रहे हैं। ये देखिए इसी तरह से सेम हम क्या लिख रहे हैं यहाँ पे, I R to लिख रहे हैं, एंड उसी तरह से वी थ्री को क्या लिख रहे हैं, V I I R three लिख रहे हैं। तो ये कैसे आ रहा है, ये ओहम्स लॉ से लिखे हैं हमने। किस लॉ से लिखे हैं, ये ओहम्स लॉ से लिखे हैं, ठीक है। और एक मिनट रुकिएगा, कौन से लॉ से लिखे हैं हमने ये, ये हमने लिख दिया है ओहम्स लॉ से, ओहम्स लॉ से। क्लियर है, चलेगा। तो यहाँ पर देखिए जब आप इन वैल्यूज़ को इस इक्वेशन में पुट कर दोगे तो ये हो जाएगा I R is equal to I R one plus I R two plus I R three. तो यहाँ से आई दोनों साइड से कॉमन आ रहा है, तो that's why यहाँ पे हमें मिल गया क्या, R is equal to R one plus R two plus R three मिल गया हमें, ठीक है। तो इस तरह से था ये टॉपिक सीरीज कॉम्बिनेशन। बात करें पैरेलल कॉम्बिनेशन की, तो पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होंगे, रजिस्टर पैरेलल में लगे होंगे जैसा कि आपको शो हो रहा है। ये एक वोल्टेज अप्लाई की होगी एंड यहाँ से क्या होगा, जो करंट चल रहा होगा वो तीन ब्रांचेस के अंदर जा रहा है, इधर इधर और इधर, तो मतलब करंट डिवाइड हो रहा है। तो मैंने अभी बोला था कि जो चीज़ डिवाइड होती है सिर्फ उसको पकड़ लो, तो करंट डिवाइड हो रहा है तो टोटल करंट कैसे लिखेंगे, I one plus I two plus I three, इस तरह से लिखेंगे, ठीक है। तो आई को कैसे लिखते हैं, according to Ohm's law V by R से लिखते हैं।
कैसे लिखते हैं? We by are से लिखते हैं। तो बस आई कैसे लिखेंगे? V by R. I one कैसे लिखेंगे? We by are one से लिखेंगे। We to कैसे लिखेंगे? सॉरी, I to कैसे लिखेंगे? We by are to से। I three कैसे लिखेंगे? We by are three से। सबको पुट करेंगे तो आपके पास वैल्यू हो जाएगी दिस. समझ गए? तो ये एक्सप्रेशन आया आपका किसके केस में आया? ये पैरेलल के केस में आ गया। एंड ये किसके केस में आया आपका? ये सीरीज के केस में आ गया। ठीक है, चलिएगा आगे की तरफ चलते हैं और फटाफट रिवाइज करते हैं। कई बच्चे बोल रहे होंगे सर थोड़ा फास्ट मत चलो, कम स्पीड से पढ़ाओ। बेटा डिटेल्ड नोट्स अपलोडेड हैं, डिटेल्ड शॉर्ट्स अपलोडेड हैं, तो वहाँ से आप देख सकते हो। ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हम रिवीजन कर रहे हैं तो एक बेस्ट वे में हम रिवीजन करेंगे जल्दी जल्दी। तो देखिएगा नेक्स्ट है सेल। सेल क्या होता है? सेल एक डिवाइस होता है जो क्या करता है, कन्वर्ट करता है किसको, केमिकल एनर्जी को इनटू इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। मतलब आप दुकान से सेल लेके आते हो तो उसके अंदर क्या होता है, केमिकल्स होते हैं, बट आप उससे काम क्या कर रहे होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक काम कर रहे होते हैं। ठीक है, आपकी घड़ी चल रही होती है, रिमोट चल रहा होता है, तो क्या हो रहा है कि आप कन्वर्ट कर रहे हो किसको, मतलब सेल के कन्वर्ट कर रहा है किसको, केमिकल एनर्जी को किसमें कन्वर्ट कर रहा है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर रहा है। ठीक है, तो सेल क्या है, एक सोर्स है किसका, कांस्टेंट ईएमएफ का। किसका है, कांस्टेंट ईएमएफ का, but no constant current. But इसका मतलब ये नहीं है कि कांस्टेंट करंट होगा, इसका मतलब ये नहीं है कि कांस्टेंट करंट होगा। तो समझ में आ गया होगा कि सेल क्या होता है। अगर हम बात करें इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स की, अगर हम बात करें इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स की, देखो अभी तक आपने क्या किया, अभी तक आपने क्या किया कि आप एक सेल लेके आए, दुकान से सेल लेके आए हो, ठीक है, एंड उस दुकान से जब सेल लेके आए हो तो आपने उसको आ, किसी सर्किट में लगा दिया एंड सर्किट को ऑन नहीं किया, या अभी उसको सर्किट में नहीं लगाया, तो आप उसका पोटेंशियल नोट कर रहे हो उसके सीरो के बीच में, उसके एंड्स के बीच में, तो उस समय जो वो पोटेंशियल होता है ना उसे बोलते हैं इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। मतलब जब, जब तक सेल से हमने कोई करंट नहीं निकाला, जब तक सेल से हमने कोई करंट नहीं निकाला या करंट नहीं निकल रहा, उस टाइम जब आप पोटेंशियल नोट करते हो तो वो होता है उसका इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। क्लियर हुआ? ठीक है, तो इसको बोलते हैं इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। तो होगा क्या, the potential difference across the terminals of a cell when it is not supplying any current is called its EMF. Clear? I think clear हो गया होगा, बहुत अच्छे ढंग से हमने इसको पढ़ लिया है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं इंटरनल रेजिस्टेंस की। अब जो सेल होगा, जो सेल होगा वो किस तरह से होगा। सेल में क्या होगा कि आपके पास इलेक्ट्रोड्स होते हैं, कैथोड, एनोड, बीच में आपका इलेक्ट्रोलाइट होता है। तो एक टर्म आती है आपके पास, वो क्या आती है, इंटरनल रेजिस्टेंस। क्या आती है, इंटरनल रेजिस्टेंस। इंटरनल रेजिस्टेंस क्या होता है, internal resistance of a cell की अगर हम बात करें, it is defined as the resistance offered by the electrolyte and the electrode of a cell. मतलब जो सेल के अंदर से रेजिस्टेंस आ रहा है, किसकी वजह से आ रहा है, इलेक्ट्रोलाइट की वजह से आ रहा है, इलेक्ट्रोड की वजह से आ रहा है, उस रेजिस्टेंस को बोलते हैं इंटरनल रेजिस्टेंस। एंड जो इंटरनल रेजिस्टेंस होता है वो किस पे डिपेंड करता है, इंटरनल रेजिस्टेंस जो होता है वो किस पे डिपेंड करता है, देखिएगा जो इंटरनल रेजिस्टेंस होगा वो किस किस पे डिपेंड करेगा। एक तो कि जो डिस्टेंस होगा हमारा इलेक्ट्रोड के बीच में, जो डिस्टेंस होता है इलेक्ट्रोड के बीच में, उन पे डिपेंड करेगा।
कैसा इलेक्ट्रोलाइट है उस पर डिपेंड करेगा, और जो आपकी इलेक्ट्रोड आप यूज़ कर रहे हैं उनका नेचर कैसा है उस पर डिपेंड करेगा, and area of the electrode immersed in electrolyte. Clear है? तो इंटरनल रेजिस्टेंस होता है आपके पास ये। बात करें अगर हम टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस की, ये वाला, ये क्या है? टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस है। अभी मैंने बोला था कि जब आप सेल में से करंट नहीं ड्रॉ कर रहे हो एंड उस टाइम आप पोटेंशियल को नोट कर रहे हो तो वो आपका क्या होता है, ईएमएफ होता है। बट इसमें कहानी थोड़ी उल्टी हो जाती है, इस टाइम आप करंट निकाल रहे होते हो, जा रहा होता है, ठीक है। देखिए, it is defined as the potential difference between two terminal of a cell in a close circuit, that is when current is flowing through the cell, denoted by V, denoted by V. तो आपके पास आ गया E is equal to V plus I R. E, E क्या है? E is the E M F. E क्या है? ई एम एफ है। वी क्या है? पोटेंशियल है सेल के बीच का, प्लस I R क्या है? प्लस I R क्या है? जो पोटेंशियल ड्रॉप मतलब उसकी इलेक्ट्रोड्स के बीच में बन रहा होता है वो। तो यहाँ से अगर हम वी लिखना चाहें, क्योंकि हमें लिखना टर्मिनल पोटेंशियल, तो उसको कैसे लिख सकते हैं कि अब ई एम एफ में से, अब एक बात देखो, आपने क्या किया, पहले ई एम एफ नोट किया जब आपका करंट नहीं था, ठीक है, तो वो ई एम एफ बोल दिया आपने। लेकिन अब क्या कर रहे हो, आप करंट नि, निकाल रहे हो, तो इसका मतलब अब जब करंट निकाल रहे हो तो कुछ ना कुछ पोटेंशियल ड्रॉप निकल रहा है ना वहाँ से। तो ई एम एफ में से I R निकल गया एंड I R तो पोटेंशियल ड्रॉप होता है ना, ठीक है। तो वी आ गया आपके पास क्या, V is equal to E minus I R, and जो स्मॉल are होता है वो क्या है, इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ सेल है, इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ सेल है। चलिए, I think ये चीज़ भी क्लियर हो गई होगी, कुछ खास इतने नहीं था। चलिएगा आगे चलते हैं ग्रुपिंग ऑफ सेल पे। देखिएगा ग्रुपिंग ऑफ सेल की अगर हम बात करें, ग्रुपिंग ऑफ सेल की अगर हम बात करें तो आपके पेपर में जो चीज़ आती है वो आती है सबसे ज़्यादा आइडेंटिकल चीज़ को लेकर कि आइडेंटिकल सेल आपको दिए होते हैं, आइडेंटिकल सेल आपको दिए होते हैं, तो जाके आपको बोला जाता है कि फाइंड आउट करिए this E M F बताइए, करंट बताइए। तो सेम है वही है कि इसमें जो ग्रुपिंग होगी वो तीन तरह की होगी। कितने तरह की होती है ग्रुपिंग? तीन तरह की होती है। एक होती है आपके पास सीरीज ग्रुपिंग, एक होती है पैरेलल, एंड एक होती है आपके पास मिक्स ग्रुपिंग, जिसको हम अभी करने वाले हैं, बट उससे पहले इसको समझ लेते हैं सीरीज ग्रुपिंग को एंड पैरेलल को। तो यहाँ पर देखिए हम क्या करेंगे, सेल को लगाएंगे। ये सेल का सिंबल होता है इस तरह से, ये एक सेल का सिंबल है, ठीक है, इस तरह से। अगर इसके इंटरनल रेजिस्टेंस की बात करें तो वो भी यहीं पे अटैच किया जाता है स्मॉल are से, इसका E M F E. Clear है, इस तरह से बनाया जाता है, बस ये याद रखिएगा। चलिए आगे देखिएगा, इसमें हम करेंगे क्या अब, अब देखिए, रुकिए जी, अब देखिए यहाँ पे हम क्या कर रहे होंगे कि यहाँ पे आपने एक सेल लिया, एक सेल ये लिया, इस तरह से बहुत सारे सेल लिए, और ये सेल नंबर कितने हैं, एन है, इनको सबको सीरीज में लगाया एंड एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आर यहाँ पे कनेक्ट कर दिया। अब यहाँ पे बैटरी की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि ये खुद से ही बैटरीज हैं, सेल हैं, तो इसलिए यहाँ पे एक्सटर्नल रेजिस्टेंस की जरूरत पड़ रही है, तो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस को हमने यहाँ पे क्या किया, कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। चलिएगा आगे देखिए, अब इसके बाद अगर हम बात करें सीरीज में, जो देखो हर एक सेल सीरीज में लगा हुआ है, हर एक सेल का ई एम एफ ई है। अगर हम टोटल ई एम एफ निकालें तो कितना बनेगा, E plus E plus E plus E करते जाओगे, कितने हैं ये, एन है, तो इसलिए टोटल ई एम एफ मतलब इक्विवेलेंट ईएमएफ कितना हो गया, एन ई हो गया, एन ई हो गया, समझ में आ गया। चलिए अगर हम बात करें रेजिस्टेंस, ये जो स्मॉल are लगे हुए हैं ये सारे सीरीज में तो लगे हुए हैं, एंड सीरीज में रेजिस्टेंस क्या होता है, डायरेक्टली ऐड होते हैं, तो हम इसको एन आर कर सकते हैं क्योंकि ये सेम है, आइडेंटिकल है। क्लियर है। अब इसके बाद अभी ये टोटल रेजिस्टेंस नहीं हुआ। अभी एक बात देखिए कि ये, ये वाला रेजिस्टेंस, ये वाला रेजिस्टेंस, ये वाला रेजिस्टेंस एंड ये वाला रेजिस्टेंस, ये सारे सीरीज में है, एक लाइन में ऐसे जुड़े हुए हैं। तो सबका सीरीज का अगर टोटल रेजिस्टेंस निकालेंगे तो एन आर के साथ कैपिटल आर भी तो एडिशन में हो जाएगा क्योंकि सीरीज में है, तो इसलिए मतलब टोटल रेजिस्टेंस आ गया आपके पास R plus N R, total E M F आपके पास एन ई, तो इसका मतलब आप टोटल करंट निकाल सकते हो। तो टोटल करंट आपने लिख दिया, total E M F upon total resistance, इस तरह से आप कर सकते हो, ठीक है। एंड यहाँ पे ये कुछ कंडीशंस दे रखी हैं कि अगर आर छोटा हो जाए या आर बड़ा हो जाए तो उसके हिसाब से ये आप कंडीशंस को लिख सकते हैं। क्लियर है, समझ में आ गया। चलिए आगे बात करते हैं पैरेलल ग्रुपिंग ऑफ सेल की, फिर उसके बाद ये साइड में जो रिलेशनशिप आ रहा है ई एंड we का, उसकी भी बात करेंगे। देखिएगा पैरेलल और ग्रुपिंग ऑफ सेल की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होगा, सेल को पैरेलल में लगाया है, ये एक सेल है, ये उसका इंटरनल रेजिस्टेंस है, ये एक सेल है, ये उसका इंटरनल रेजिस्टेंस है, ये सेल है, ये उसका इंटरनल रेजिस्टेंस है। ये कैसे हैं, ये एम सेल लगे हुए हैं, ऐसे ये एम सेल लगे हुए हैं, ठीक है, मतलब एम तक लगे हुए हैं। क्लियर है। चलिए तो, अ, पैरेलल में तो पोटेंशियल सेम रहता है, ईएमएफ सेम रहता है, तो मतलब एक जो रो है उसका ईएमएफ है ई, दूसरी का ई है, तीसरी का ई है, इस तरह से करते करते एम तक जो है ई है। तो इसका मतलब, अ, टोटल ईएमएफ क्या होगा, वो तो सेम रहेगा क्योंकि पैरेलल में सेम रहता है। तो that's why हमने यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ई इक्विवेलेंट क्या है, ई है, ई इक्विवेलेंट क्या है आपके पास, ई है, एंड आर इक्विवेलेंट क्या है आपके पास, आर बाय एम है। ये आर बाय एम क्यों लिखा, सारे रेजिस्टेंस पैरेलल में लगे हुए हैं, सारे रेजिस्टेंस कैसे लगे हुए हैं, पैरेलल में। जब रेजिस्टेंस आपके सेम हो एंड पैरेलल में हो तो सिंपल सा एक तरीका करना कि जो रेजिस्टेंस है उसको उतने नंबर से डिवाइड कर दो, जो रेजिस्टेंस है उसको उतने नंबर से डिवाइड कर दो, एंड सिंपल सा है कि वो समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है। चलिएगा तो यहाँ पर एक बार इसको रब कर देते हैं, कभी बच्चे मिक्सिंग ना समझ लें इसको, ठीक है। तो यहाँ पर one by R, one by R आप करके देख लेना, आपको मिल जाएगा पूरा यही कि जितना रेजिस्टेंस हो उसको उतने नंबर से डिवाइड कर दो, ठीक है। तो ये आर बाई एम आ गया आपके पास, क्या आ गया, आर बाई एम पैरेलल जो रेजिस्टेंस है। अब सारे रेजिस्टेंस का जो पैरेलल है वो आर बाई एम बन गया। अब उसके आगे कौन लगा हुआ है, उसके आगे सीरीज में लगेगा कौन, कैपिटल आर। तो that's why यहाँ पे कैपिटल आर को डायरेक्टली ऐड किया जाता है सीरीज के कारण। तो यहाँ पे ये रेजिस्टेंस आ गया आपके पास क्या, R plus R by M, and total E M F कितना ई है, तो टोटल करंट आप निकाल सकते हैं, I is equal to total E M F upon total resistance. समझ में आ गया, सिंपल है। एंड ये बाकी केसेस हैं, केसेस करिए, बहुत आसान है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं, अ, मिक्स ग्रुपिंग की। एक बार मिक्स ग्रुपिंग कर लेते हैं, फिर उसके बाद इस टॉपिक पे चलेंगे, जो ये रिलेशनशिप रहता है आपका इस पे चलेंगे। मिक्स ग्रुपिंग ऑफ सेल की अगर हम बात करें, मिक्स ग्रुपिंग ऑफ सेल की अगर हम बात करें, मिक्स ग्रुपिंग में क्या होता है कि सेल सीरीज में भी लगे होंगे, ये देखिए सीरीज में भी लगे हुए हैं एंड फिर पैरेलल में भी लगे होंगे, इस तरह से। समझ में आ गया कि सीरीज में भी लगे हुए हैं एंड पैरेलल में भी। तो ऐसे जो सेल लगे हैं वो एम एन सेल हैं एंड ऐसे जो सेल लगे हैं वो एम रो हैं, इस तरह की एम रोज लगी हुई हैं। क्लियर है।
समझ में आ गया? तो एक बात देखो, एक जो रो है उसका ईएमएफ कितना होगा, एन ई होगा क्योंकि सीरीज में है, दूसरी का एन ई होगा, इसी तरह से लास्ट तक एन ई होगा। क्लियर है ना, ऐसा ही होगा ना। अब ये सारी रोज कैसे हैं, पैरेलल में है, तो पैरेलल में टोटल ईएमएफ कितना होता है भाई, सेम ही रहता है। तो अगर एक, एक का एन ई है तो दूसरी का भी एन ई है, तीसरी का भी एन ई है, इक्विवेलेंट भी एन ई है। तो यहाँ पे लिखा हुआ देखो ई इक्विवेलेंट क्या हो गया आपके पास, एन ई हो गया, ई एन ई, समझ में आ गया, ई इक्विवेलेंट क्या हो गया, एन ई। अब ये सारे रेजिस्टेंस क्या थे, सीरीज में थे एक रो में, तो ये एन आर हुआ, दूसरा एन आर हुआ, तीसरा एन आर हुआ। अब ये N R N R N R कितनी बार लगे हुए हैं, ये एम टाइम लगे हुए हैं। तो अभी मैंने बोला था इसको क्या कर देंगे, एन आर बाय एम कर देंगे। अब ये एन आर बाय एम तो कर दिए, बट ये इसके साथ भी तो सीरीज में है, तो that's why यहाँ पे आर आ गया आपके पास। क्लियर है? तो देखो हमने पहले आर इक्विवेलेंट लिख दिया, फिर उसके बाद टोटल करंट लिखने के लिए क्या किया, total E M F by total resistance लिख दिया। क्लियर है, समझ में आ गया। एंड अभी एक चीज़ देखिएगा, क्या होता है कि आपके पास जो करंट मैक्सिमम होता है वो कब हो सकता है, आपसे पूछा जा सकता है। ये नोट की तरह लिख सकते हो कि ये नोट है, ये बोल रहा है in case of a mix grouping of cell current in the circuit will be maximum when R जो है वो किसके इक्वल हो जाए, एन आर बाय एम के इक्वल हो जाए। When are जो है वो किसके इक्वल हो जाए, एन आर बाय एम के इक्वल हो जाए, तो आपका करंट जो होगा वो मैक्सिमम होगा। मतलब कहने का मतलब क्या है कि जो आपका एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है वो किसके इक्वल हो जाए, टोटल इंटरनल रेजिस्टेंस के इक्वल हो जाए। जो आपका एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है वो किसके इक्वल हो जाए, टोटल इंटरनल रेजिस्टेंस के इक्वल हो जाए। क्लियर है? I think अच्छे से समझ में आ गया होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट हो रही होगी। चलिए वेरी गुड। अब इससे पहले हमारा एक टॉपिक रहता है ये रिलेशनशिप का, relationship between, relationship between E and V and R. तो यहाँ पे देखिए हम क्या कर रहे हैं, एक, अ, सेल ले रहे हैं। देखिए ये एक सेल है एंड इस सेल के, अ, इंटरनल रेजिस्टेंस है आर, इसके साथ एक एक्सटर्नल रेजिस्टेंस हमने लगा दिया कैपिटल आर। तो इसमें से करंट चल रहा है जो कि है आई, ऐसे सर्किट में सर्कुलेट हो रहा है आई। तो यहाँ पे देखो हम अगर बात करें, अ, वोल्टेज ड्रॉप जो होगा, अ, रेजिस्टेंस के अक्रॉस वो कितना होगा, तो हमने लिख दिया the voltage drop across R is V is equal to I R लिख सकते हैं, ठीक है। एंड I क्या होता है, आई क्या होता है भाई, अगर हम यहाँ से करंट जो निकल रहा है उसकी अगर हम बात करें, ये करंट कितना होगा, आई टोटल करंट को कैसे निकाल सकते हैं, total E M F, E M F कितना है E, total resistance, resistance series में तो आर प्लस आर, तो यहाँ पर हमने लिख दिया आई को E upon R plus R and R ये पहले से पड़ा है तो ये यहाँ पर लिखा, ठीक है, यहाँ पर लिखा। इजी है भाई या नहीं है बताइए जल्दी से, समझ में आया या नहीं आया? चलिए अब हमें एक रिलेशन पता है, हमें क्या है एक रिलेशन पता है कि क्या होता है कि ई इज इक्वल टू क्या होता है, ई इज इक्वल टू क्या होता है I R plus I R, E is equal to क्या होता है I R plus I R. ये सर आपने क्या लिख दिया, I R plus I R क्यों लिखा, ये ऐसे लिखा E is equal to V plus I R, क्लियर है? E is equal to V plus I R से लिखा। एंड we को क्या लिखते हैं? I R से लिखते हैं। वी को क्या लिखते हैं? I R से लिखते हैं। ये यहाँ पे लिखा हुआ है ऊपर, तो इस यहाँ पे वी को पुट कर दिया डायरेक्ट I R, ठीक है। तो E is equal to I R plus I R हुआ, एंड कैपिटल I R को एक साइड रख लिया, ई को उधर ले गए तो माइनस I R हुआ, एंड यहाँ से हमने निकाल लिया वी, जो कि क्या है हमारा एक रिलेशन है, जो कि क्या है हमारा एक रिलेशन है, जो कि है V is equal to E minus I R. अब यहाँ पे एक केस आपको समझना है कि जब आपको डिस्चार्जिंग हो रही होगी, ड्यूरिंग डिस्चार्जिंग, तो आप यही फॉर्मूला यूज़ करोगे, लेकिन जब आप चार्ज कर रहे होंगे तो डायरेक्शन करंट की उल्टी होने के कारण that's why यहाँ पे आ जाएगा आपका प्लस इस केस की तरह। ध्यान से देख लीजिएगा इसको एंड ध्यान से समझ लीजिएगा, ठीक है। तो ये थी आपकी रिलेशन। उससे पहले ग्रुपिंग कर ली सेल की। अब चलते हैं किरचॉफ्स लॉ पर। किरचॉफ्स लॉ क्या कहता है, सुनिएगा ध्यान से। किरचॉफ्स लॉ, जो किरचॉफ्स लॉ है वो आ, हमारे पास दो तरह से है। एक फर्स्ट लॉ बोला जाता है, एक होता है आपके पास सेकंड लॉ। एक जो फर्स्ट लॉ है उसको जंक्शन रूल भी बोलते हैं, करंट लॉ भी बोलते हैं। सेकंड लॉ को हम वोल्टेज लॉ भी बोलते हैं एंड लूप रूल भी बोलते हैं। तो बहुत आसान है। एक चीज़ को याद रखना है कि जो किरचॉफ्स लॉ होता है उसके अंदर, जो किरचॉफ्स लॉ होता है उसके अंदर सम ऑफ इनकमिंग करंट जो होता है वो किसके इक्वल हो जाता है, सम ऑफ आउटगोइंग करंट के इक्वल होता है। मतलब जितना करंट आ रहा है उतना करंट ही आउट हो रहा है, ठीक है। Sum of incoming, sum of incoming is equal to sum of outgoing, sum of incoming current is equal to sum of outgoing current. Clear है? चलिएगा इसको कर देते हैं थोड़ा सा रब। तो यहाँ पर देखो एक रिलेशन यहाँ पे शो किया हुआ आपको, ब्रांच है कि यहाँ पे ये करंट I one आ रहा है, I three जा रहा है, आई फोर जा रहा है, आई फाइव जा रहा है, आई टू आ रहा है। तो मतलब I one and I two incoming current है, तो इनका सम किसके इक्वल हो जाएगा, I three plus I four plus I five के इक्वल हो जाएगा। मतलब अगर ये दोनों मिलके पचास बना रहे हैं तो ये तीनों मिलके पचास बना रहे हैं, ऐसे समझो, समझ गए ना कि फिफ्टी रुपीज़ हैं, एक जो है दो के अंदर बटा हुआ था एंड जब वो जा रहे हैं तीन के अंदर बट चुके हैं, ठीक है। I one plus I two is equal to I three plus I four plus I five. तो Kirchhoff's first law is only for direction. And ये होता क्या है, ये मतलब किस कंजर्वेशन uh, को फॉलो करता है, तो कंजर्वेशन ऑफ चार्ज को ये फॉलो करता है, क्योंकि क्या हो रहा है, करंट आ रहा है, जितना इनकमिंग करंट है उतना आउटगोइंग करंट है, तो इसका मतलब करंट किससे बन रहा है, चार्ज से। तो आप सिंपली कह सकते हैं this law follows law of conservation of charge, this law follow law of conservation of charge. समझ में आया? समझ में आया? चलिएगा आगे चलते हैं किरचॉफ्स लॉ पर। किरचॉफ्स लॉ क्या कहता है, सुनिएगा ध्यान से। Kirchhoff's law, Kirchhoff's law in actual क्या है भाई, uh, एक सर्किट है आपके पास एंड उस सर्किट के अंदर बहुत सारी वोल्टेजेस हैं, एक से ज़्यादा वोल्टेजेस हैं। आपको समझ नहीं आ रहा है कि आप क्या करोगे, ठीक है। तो क्या बोला जाता है, देखिए ये क्या कहता है, the algebraic sum of all the potential differences in any close circuit is zero. मतलब कोई भी एक क्लोज सर्किट होता है ना, उसके अंदर जितनी भी पोटेंशियल होती हैं सबका सम किसके इक्वल होगा, जीरो के इक्वल होगा, बस ये समझ लो। एंड यहाँ पर I think ये डायरेक्शन जो है आपको दिख रही है या नहीं दिख रही है, ब्लर हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो इसलिए नई शीट इंसर्ट करने की सोचते हैं। रुकिएगा, न्यू पेज कैसे आएगा इसके अंदर, वेट करिए, नहीं अभी नहीं, अभी नहीं भाई, चलिए अभी तो नहीं मिल रहा है। नीचे की तरफ देखते हैं अगर कहीं ना कहीं बचा रह गया। हाँ यहाँ पर समझा देते हैं आपको, यहाँ पर समझा देते हैं। देखिएगा कि जैसे कि मान लीजिए आपके पास एक सर्किट है, ये एक सर्किट है, इसमें एक पोटेंशियल यहाँ पे लगा हुआ है एंड यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है। इसी तरह से यहाँ पर एक पोटेंशियल है, ये सेल है एंड यहाँ पे रेजिस्टेंस है, ये इस तरह से ऐसे है एंड यहाँ पर एक रेजिस्टेंस ऐसे लगा दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे होगा क्या, इन एक्चुअल, इन एक्चुअल होता क्या है, वेट करिए एक मिनट। हम्म, तो होगा क्या यहाँ पे, मान लीजिए यहाँ पे ई एम एफ है ई वन, यहाँ पे ई एम एफ है ई टू, क्लियर है। इसको हमने बोला आर वन, इसको बोला हमने are to, इसको बोला आर थ्री, आर थ्री, चलो आर थ्री बोल दो, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर देखो इससे करंट निकलेगा क्योंकि पॉजिटिव टर्मिनल है तो I one बोल दिया, यहाँ से करंट निकल रहा है इसको बोल दिया आई टू। तो देखो ये इनकमिंग करंट है, I one and I two incoming current है, तो ये आउटगोइंग यहाँ पे होंगे, तो इन पे क्या होगा, I three जा रहा होगा एंड I three क्या होगा, I two plus I one का सम होगा। तो हमें क्या करना होता है, लूप लगाना होता है। क्या लगाना होता है, लूप। तो लूप के लिए आप इस तरह से समझो कि ये बैटरी है, सेल है, इसका ये जो पॉजिटिव टर्मिनल है वो हाई बोला जाता है, ये लो बोला जाता है। इसी तरह से ये रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस में जहाँ से करंट एंटर होता है वो हाई बोला जाता है, जहाँ से लीव होता है वो लो बोला जाता है। तो होगा क्या, समझिए ध्यान से कि जब भी आप हाई से लो जा रहे होंगे, जब भी आप हाई से लो जा रहे होंगे, जिस भी चीज़ पे आप जा रहे हैं उसको कंसिडर कर लो। लो, लो पे जा रहे हो, लो is negative, तो आपको नेगेटिव वैल्यू कंसिडर करनी है। अगर आप हाई से, लो से हाई आ रहे हो तो आपको पॉजिटिव वैल्यू कंसिडर करनी है। सेम केस यहाँ पे है कि अगर आप हाई से लो जा रहे हो तो नेगेटिव एंड लो से हाई आ रहे हो तो पॉजिटिव। क्लियर है? इस तरह से आपको ये चीज़ समझ में आनी चाहिए। क्लियर है? तो इस तरह से आपको लूप लगाने होते हैं एंड अपनी वोल्टेज इसको लिखना होता है, कुछ खास नहीं है इसके अंदर, ठीक है। तो समझ, I think समझ में आ गया होगा। चलिए वापसी चलते हैं हमारे उसी टॉपिक पर, हमारे उसी टॉपिक पर चलते हैं वापस। ये रहा, हाँ, तो यहाँ पर ये किरचॉफ सेकंड लॉ है जो इसको किस तरह से अप्लाई करना है वो आप समझ लीजिए एंड मैंने बता दिया है कैसे अप्लाई करना होता है, ठीक है। चलिएगा आगे चलते हैं, व्हीटस्टोन ब्रिज पर चलते हैं। कहाँ चलते हैं? व्हीटस्टोन ब्रिज। तो व्हीटस्टोन ब्रिज में होता क्या है, देखिएगा, चार रेजिस्टेंस होंगे, रोम्बस टाइप अरेंजमेंट होगी इसके अंदर एंड इसके ऊपर हमें एक प्रिंसिपल मिल जाता है P by Q is equal to R by S. हमें एक कंडीशन मिल जाती है एंड ये जो कंडीशन होती है ना, ये कंडीशन एक बैलेंस कंडीशन होती है। कैसी कंडीशन होती है? बैलेंस। बैलेंस कंडीशन का मतलब ये होगा ना कि यहाँ से करंट जो गया वो यहाँ पर प्रॉपर हमें मिल जाए यहाँ से जो करंट गया वो यहाँ पर प्रॉपर मिल जाए, मतलब बीच वाली ब्रांच में जो करंट है वो कैसा हो, जीरो हो जाए। बीच वाली ब्रांच में जो करंट है वो कैसा हो, जीरो हो जाए, बस ये समझ लो, ठीक है। तो यहाँ पर हमें एक रिलेशन मिल जाता है जो कि होता है P by Q is equal to R by S होता है। एंड इस रिलेशन को हम यूज़ करते हैं किसके अंदर, इस रिलेशन को हम यूज़ करते हैं न्यूमेरिकल सॉल्व करने के अंदर। क्लियर है, समझ में आ गया? चल तो सिंपल सा है, इसको याद कर लेना। चलिए अब आगे देखिए, आगे आपके पास है स्लाइड वायर ब्रिज, या फिर इसका दूसरा नाम क्या है, मीटर ब्रिज। देखिए यहाँ पर जो ये व्हीटस्टोन ब्रिज है ये सिर्फ थ्योरेटिकल है। क्या है ये, थ्योरेटिकल है, लेकिन इसकी प्रैक्टिकल फॉर्म, प्रैक्टिकल फॉर्म कौन है, स्लाइड वायर ब्रिज है, ठीक है। This is the simplest and practical form of Wheatstone bridge. It is specially useful comparing resistance more accurately and for measuring an unknown resistance. मतलब व्हीटस्टोन ब्रिज भी अननोन रेजिस्टेंस निकालता है, लेकिन यहाँ पर जो स्लाइड वायर ब्रिज है वो एक प्रैक्टिकल फॉर्म है किसकी, व्हीटस्टोन ब्रिज की। एंड इसमें हम एक वायर लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे देखो एक वायर शो हुई है, यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक क्या है कि ये वायर है, जो कि कितनी है, हंड्रेड सेंटीमीटर की है, मीन्स वन मीटर की है, ठीक है। एंड यहाँ पर ये कॉपर स्ट्रिप्स को यूज़ किया गया है, ये कॉपर स्ट्रिप्स हैं, ये एनसीईआरटी का डायग्राम मैंने उठाया, ये कॉपर स्ट्रिप्स हैं जिनको वुडन ब्लॉक के ऊपर लगाया जाता है, ठीक है। तो फर्स्टली क्या हो रहा है, इसको हमने नाम दिया ए, इसको नाम दिया हमने सी, एंड ये अगर ए है तो ये पूरी स्ट्रिप ए है ना भाई, एंड ये अगर पूरी स्ट्रिप सी है, ये अगर सी है तो ये पूरी स्ट्रिप सी है, ठीक है। बीच में हमने जो स्ट्रिप रखी उसको नाम रखा बी। तो यहाँ पर देखो इस अरेंजमेंट को देखो, व्हीटस्टोन ब्रिज के अरेंजमेंट को देखो, इसमें क्या हो रहा है कि ए और बी के बीच में क्या लगा हुआ, पी लगा हुआ है। तो ए और बी के बीच में क्या लगा हुआ, पी। अभी हमने बी को मेंशन ही नहीं किया, चलो कोई बात नहीं। ए और बी के बीच में लगा हुआ है कौन सा रेजिस्टेंस है, हमारे पास आर रेजिस्टेंस है, तो हम एक आर रेजिस्टेंस लगा देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक आर रेजिस्टेंस लग गया। इसी तरह से आपके बी और सी के बीच में एक रेजिस्टेंस है जिसको हमने रख दिया एस। देखो आपका नाम चेंज हो रहा है, इधर हमने रखा हुआ है पी एंड क्यू, इधर नाम है आर एंड एस, तो कोई घबराने की चीज़ नहीं है, नेम है, वेरिएबल से चेंज हो सकते हैं, तो कोई खास बात नहीं है, ठीक है। बट आपको अरेंजमेंट इस हिसाब से करना है बस, ठीक है। तो यहाँ पे आपने रख दिया क्या, आर, और ये हो गया एस। अब दूसरा, दूसरा बी से जब हम डी पर जाते हैं तो रास्ते में होता है गैल्वेनोमीटर, तो बी से डी में है हमारे पास ये रास्ते में गैल्वेनोमीटर, इसको वायर के ऊपर टच किया गया है, जहाँ पे टच करते हैं वो पॉइंट होगा हमारा डी। तो देखो ये डी है, तो डी के बीच में ये और ये रेजिस्टेंस पहले लग चुके हैं, अब बचे कौन से, ये और ये। क्लियर है, इस तरह से करना आपको। तो यहाँ पे जो लेंथ होगी, मान लीजिए आपके पास एक वायर है ऐसे, इस वायर पे आपने यहाँ पे टच किया तो इसका इतना पीस एक अलग रेजिस्टेंस की तरह बिहेव कर रहा होगा, इतना पीस अलग रेजिस्टेंस की तरह बिहेव कर रहा होगा। अब हमें पता है, अब हमें पता है कि जो रेजिस्टेंस होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल लेंथ होता है, ठीक है। तो that's why हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि जो पी की, पी की वैल्यू जो एल बन रही है उसको हम डायरेक्ट एल लिख सकते हैं, जो पी है रेजिस्टेंस उसको एल लिख सकते हैं, ठीक है। एंड जो नीचे क्यू है जो आपका वो क्या बन रहा है, हंड्रेड माइनस एल बनेगा। तो इस तरह से हमने इस चीज़ को लिख दिया। कैसे लिख दिया, P by Q is equal to R by S होता है, तो आर बाई एस तो लिखा हुआ है, पी इज़ द लेंथ, नीचे आएगा आपके पास हंड्रेड माइनस लेंथ। क्यों? क्योंकि resistance is directly proportional to length. Clear है? तो ये होता है आपका स्लाइड वायर ब्रिज। समझ में आ गया होगा I hope. और अच्छे से रिवीजन हम कर रहे हैं एंड कोई दिक्कत इसमें नहीं होने वाली आपको। चलिएगा आगे की तरफ देखिए। चलिए तो अब पोटेंशियोमीटर की बारी आ गई है। पोटेंशियोमीटर क्या होता है, एक आइडियल डिवाइस होता है, मतलब आइडियल वोल्ट मीटर आप बोल सकते हो, ठीक है। तो ये क्या करता है, ये मेजर करता है potential difference between the points और internal resistance of an unknown source. मतलब आ, कोई भी जब आप सोर्स होता है ना, तो वहाँ पे उसका ईएमएफ मेजर करने के लिए आप वोल्ट मीटर यूज़ नहीं करते, तो आप वहाँ पोटेंशियोमीटर यूज़ करते हो। तो पोटेंशियोमीटर क्या करता है, सबसे बड़ी खास बात यह होती है कि पोटेंशियोमीटर उसमें से सेल को ड्रॉ नहीं करना होता, नहीं कर रहा होता, मतलब निकालता नहीं है करंट, बट वोल्ट मीटर करंट निकालता है, ठीक है। तो दैट्स दैट्स वाई जो पोटेंशियोमीटर है वो एक आइडियल डिवाइस वोल्ट मीटर आप ये बोल सकते हो। तो ये किसका बना होता है, it consist of a long resistance wire A B. ये एक long resistance wire A B के बने होते हैं जिनका यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन एरिया होता है, ठीक है। एंड जिनके बीच में से स्टेडी करंट जो है वो सेटअप होता है। किसकी हेल्प से सेटअप होता है, वो बैटरी की हेल्प से, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लिखा हुआ है कि जो इसका प्रिंसिपल होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कि किसी भी जो एक कंडक्टर है उसकी जितनी लेंथ है उसके अक्रॉस जितना आपने पोटेंशियल अप्लाई किया है बस उसके ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। Means V is directly proportional to L, V is directly proportional to L होता है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने लिखा भी हुआ V is directly proportional to L, तो V is equal to K equal लिखा, प्रोपोर्शनैलिटी को हटाया, के लगाया, के क्या है, एक पोटेंशियल ग्रेडियंट है। मीन्स आप ये बोल सकते हो वोल्टेज पर यूनिट लेंथ है। जो के है यहाँ पर, ये के क्या है, जो ये के है वो क्या है, वोल्टेज पर यूनिट लेंथ है। तो आप इस तरह से समझ सकते हो, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिनको हम रिवाइज कर रहे हैं। चलिए अब देखिएगा, ध्यान से देखिएगा। अब अब इसकी एप्लीकेशन होती है। यहाँ पर ये पोटेंशियोमीटर है, पोटेंशियोमीटर के आपको यहाँ पे दो डायग्राम दिख रहे हैं, एक डायग्राम ये रहा आपके पास एंड एक डायग्राम ये रहा आपके पास, ठीक है। एक का एप्लीकेशन का नाम क्या है, to compare the E M F of two cell using potentiometer. मतलब प्रीवियस ईयर में ये आया हुआ है एंड ये भी प्रीवियस ईयर में आया हुआ है एंड वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आपका क्या, पोटेंशियोमीटर, ठीक है। पोटेंशियोमीटर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो अब यहाँ पे होगा क्या, इसके अंदर आपको करना क्या है, इसके अंदर ये देखिए यहाँ पर ये एक पॉइंट है ए, तो यहाँ पे वायर्स हमने इक्वल इक्वल पार्ट में डिवाइड की हुई हैं, इस तरह से वायर्स लगा के, एंड यहाँ पर एक ये बैटरी लगाई है, ये रेजिस्टेंस लगाया है, एंड ईएमएफ क्रिएट कर मेजर करना आपको सेल का, तो यहाँ पे दो ईएमएफ लिए हमने सेल के, E one and E two. इसके बाद हमने एक यहाँ पे टू वे स्विच लगा दिया। ये जो बॉक्स है, ये वाला जो बॉक्स है, ये क्या है, एक टू वे स्विच है। क्या है ये, टू वे स्विच है। इसमें क्या होता है कि एक बार कनेक्शन कहाँ होगा, दूसरे पहले टर्मिनल से, फिर दूसरी बार जब आप इसको प्रेस करोगे तो दूसरे टर्मिनल से कनेक्शन हो जाएगा। मतलब यहाँ पे रखा हुआ है वन और थ्री, एक बार में वन और थ्री जुड़ रहे होंगे, एक बार में टू और थ्री जुड़ रहे होंगे, ठीक है। तो देखो जब आपकी कंडीशन अलग अलग है, मतलब जब आपका कनेक्शन देखो ध्यान से देखो, जब आपका कनेक्शन क्या हो रहा है, जब आप फर्स्ट और थर्ड को जोड़ रहे हो, जब फर्स्ट और थर्ड को जोड़ रहे हो तो आपका कनेक्शन कहाँ से है, ई वन से है। एंड जो आपकी जोकी है वो कहाँ पर है, एन वन पर है। एन वन तक क्या होगा, एक लेंथ होगी, कोई ना कोई एक लेंथ होगी ना। तो अभी हमने क्या बोला, इसका प्रिंसिपल क्या होता है कि ई एम एफ जो होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल लेंथ के होगा, तो वही लिख दिया यहाँ पे E one is equal to K L one. Clear है। सेकंड की बात करते हैं। सेकंड में हमने कि अगर हम, अ, फर्स्ट और थ्री को हटाकर, मतलब अगर हम इस फर्स्ट और थ्री के बाद अब टू और थ्री के बीच में अगर कनेक्शन बना रहे होंगे, इधर टू और थ्री के बीच में अगर कनेक्शन बना रहे होंगे, तो अब ये इस सेल के साथ जुड़ा है, तो E two is directly proportional to K L two लिख दिया मैंने, ठीक है। तो एक इक्वेशन ये, एक इक्वेशन है, दोनों को बस डिवाइड करना, आपके पास मिल जाएगा E one by E two is equal to L one by L two. E one by E two is equal to L one by L two आपको मिल जाएगा। I think clear हो गया, क्लियर है बेटा लोग। चलिए अब नेक्स्ट है आपके पास दूसरी एप्लीकेशन क्या थी इसकी, determination of internal resistance of a cell using potentiometer. मतलब आपको क्या करना है, आपको रेजिस्टेंस मेजर करना है, और क्या मेजर करना है, इंटरनल रेजिस्टेंस। तो यहाँ पे पूरे का पूरा क्या किया हमने, एक सेटअप बनाया हुआ है, ठीक है। ये एक सेटअप है, सिर्फ क्या किया हुआ है यहाँ पे एक सेल लगाया हुआ है एंड उसके अक्रॉस एक रेजिस्टेंस बॉक्स लगाया गया। यहाँ पे जो की होंगी वो की मेन इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही होंगी, जैसे कि ये की जो है वो के टू की है एंड ये जो की है वो के वन की है। क्लियर है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पर देखो, when K two is kept out, मतलब के टू को हमने बंद कर रखा है, ऑन नहीं है, के टू जो है वो ऑफ है, के टू जो है वो ऑफ है, ठीक है। तो ये जो सेल है, ये जो सेल है, ये जो सेल है, ये क्या कर रहा होगा, ये अपनी मतलब यहाँ से जो है ई एम एफ दे रहा होगा किसी ना किसी एक लेंथ पर, जहाँ पे भी दे रहा होगा उसकी लेंथ को हमने एल वन मान ला, तो ये कर दिया E is equal to K L one. लेकिन जैसे ही ये के टू को हमने ऑन किया, जैसे ही ये के टू को हमने क्या कर दिया, ऑन कर दिया, ये के टू जैसे ही ऑन हुआ तो क्या होगा, क्या होगा, यहाँ से, यहाँ से क्या होगा कि कनेक्शन, ये करंट यहाँ से भी तो फ्लो करना शुरू हो जाएगा भाई, यहाँ से, ठीक है। तो मतलब यहाँ से अब बात बनेगी, अब पोटेंशियल डिफरेंस बन गया, अब करंट फ्लो होना शुरू हो गया, तो that's why ये बन गया we to, और सॉरी we बन गया एंड ये बन गया के एल टू, क्या बन गया, के एल टू। तो एक इक्वेशन आपके पास ये रही, एक इक्वेशन आपके पास ये रही, दोनों को डिवाइड किया तो क्या आ गया आपके पास, दोनों को डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, L one by L two आ जाएगा। बट ये क्या बोल रहा है, आपको इंटरनल रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना है, तो इंटरनल रेजिस्टेंस का भी हमने एक रिलेशन किया है कि क्या होता है, आर इज इक्वल टू क्या होता है, capital R E by V minus one, and E by V को हम क्या लिख रहे हैं, L one by L two, तो इसको हमने यहाँ पे लिख दिया L one by L two लिख दिया, क्या लिख दिया, L one by L two. I think clear है, सब चीज़ें समझ में आ गई होंगी। चलिए तो ये हुआ, इस तरह से आपने यहाँ पर इंटरनल रेजिस्टेंस फाइंड आउट कर दिया एंड यहाँ पर आपने क्या कर दिया, ई एम एफ को जो है कंपेयर कर दिया, ई एम एफ को जो है क्या कर दिया आपने, कंपेयर कर दिया। क्लियर है। चलिए आगे चलते हैं, छोटे-छोटे टॉपिक हैं। इलेक्ट्रिक एनर्जी क्या होती है, इलेक्ट्रिक एनर्जी देखिए, अ, होगा क्या कि आप, अ, मतलब सर्किट होगा उसके अंदर आप बैटरी लगा रहे होंगे, तो वो जो बैटरी है, सोर्स है, उस कंडक्टर में से, अ, चार्ज को फ्लो करने के लिए कुछ काम कर रही है, कुछ काम कर रही है। तो work done to maintain the charge in the circuit, to maintain the current in the circuit is called as the electric energy. तो यहाँ पे हमने लिखा इलेक्ट्रिक एनर्जी क्या होती है, वर्क डन होता है। तो वर्क डन को आप लिख सकते हैं we into Q से, ठीक है। एंड क्यू क्या होता है, I T होता है, तो इसको रख दिया हमने is equal to V I T, clear. चलिए अब इसके बाद देखिए पावर की अगर हम बात करें, पावर we आई होता है, आ-, आगे वैसे बात करने वाले हैं हम, पावर क्या होता है, वी आई होता है, तो उसको आप ऐसे लिख सकते हैं, ई क्या है, energy, P into T, power into time, ठीक है। एनर्जी क्या हुआ, पावर इंटू टाइम हो गया, ऐसे भी आप बोल सकते हैं। अगर हम ऐसा यूनिट की बात करें इसकी एनर्जी की, तो जूल होती है। कमर्शियल यूनिट की अगर हम बात करें तो किलो वाट आवर्स होती है, किलो वाट आवर्स। एंड जो वन किलो वाट आवर होती है वो किसके इक्वल होती है, three point six into ten raise to power six joule के बराबर होती है, three point six into ten raise to power six joule के बराबर होती है। इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। एंड, uh, एक यूनिट जो घरों में बोला जाता है ना कि एनर्जी कंज्यूम हो रही है, कितनी यूनिट आज निकली है घर में, कई बार पापा के पूछ के हैं अरे भाई क्या चलाते हो दिन में, कि आज दस यूनिट निकल गई हैं, पाँच यूनिट निकल गई हैं, ठीक है। तो क्या होता है वो एनर्जी कंज्यूम्ड होती है, वो ही क्या होती है एनर्जी कंज्यूम्ड। ये मतलब ये एक यूनिट है, ये एक सिंगल यूनिट है, समझ में आया। चलिएगा अब अगर नंबर ऑफ यूनिट्स की अगर आप कोई बात से न्यूमेरिकल पूछ ले कि नंबर ऑफ यूनिट कैसे निकालते हैं, तो आपको कैसे करना है, total weightage, sorry total wattage into time in hours, total wattage into time into hour, मतलब आप एनर्जी निकाल रहे हो, क्योंकि पावर इंटू टाइम हमने क्या किया था अभी एनर्जी बताया, एंड उसको डिवाइड कर रहे हो कितने से, वन थाउजेंड से डिवाइड कर रहे हो, तो आपकी क्या आ जाएगी, नंबर आ जाएगी, आपके क्या आ जाएंगे, नंबर आ जाएंगे, जैसे कि आप देख पा रहे हो, ठीक है, जैसे कि आप देख पा रहे हो कि ये आ जाएंगे आपके पास नंबर, ये नंबर है भैया, ठीक है। चलिए तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की अगर हम बात करें, अ, साथ के साथ देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है साथ में, draw a circuit diagram of a potentiometer, तो ड्रॉ कर दोगे circuit diagram, state its working principle कर देंगे V is directly proportional L, derive the necessary formula to describe how it is used to compare the E M F of two cell. मतलब एक ही क्वेश्चन में सारी चीज़ें पूछ ली एंड बोला गया मैंने कि यहाँ पे आंसर जो है नोट्स में अभी करके आए हम, एंड क्वेश्चन आया था ऑल इंडिया दो हज़ार पंद्रह के अंदर, ठीक है। दूसरा प्रीवियस ईयर अगर हम देखें तो इसमें क्या बोला गया है, इसमें बोला गया है in a potentiometer arrangement for determining the E M F of two a cell the balance point of the cell is open circuit is this. मतलब ये जो बैलेंस पॉइंट है ये एल होता है हमारे पास, क्या होता है, एल होता है। When a resistance of nine ohm is used in the external circuit of the cell, determine the internal resistance of the cell, determine the internal resistance of the cell. मतलब इंटरनल रेजिस्टेंस आपको बोल रहा है, एक्सटर्नल रेजिस्टेंस भी दे रहा है, आपको एक लेंथ भी दे रहा है एल वन, तो फिर तो हो गया। देखो क्या बोला इसने कि आपके पास एल वन कितना है, थ्री फिफ्टी है, एल वन कितना है, थ्री फिफ्टी है, ठीक है। एंड दूसरा, अ, यहाँ पर रुकिएगा, Balance point of the cell in open circuit is 350 when resistance is this the internal resistance of the L two इसने uh, मेरे ख्याल से क्वेश्चन लिखने में मैं भूल गया हूँ। एंड एल टू भी यहाँ पे दिया हुआ है, कितना है आपके पास, 300 है। एल टू कितना है, 300 है, ठीक है। तो अब बस कुछ नहीं करना, हमें एक फॉर्मूला पता है, R is equal to L one upon L two minus one into R. तो ये रहा, इसके अंदर सिर्फ पुट किया 350 अपॉन 300 माइनस वन इंटू नाइन कर दिया, तो आंसर आ गया आपके पास थ्री बाई टू ओहम। फिर उसके बाद आपके पास दिया हुआ है explain the principle working of a metre bridge. आपको दिया हुआ है ये explain the principle working of a metre bridge, draw the circuit diagram for determining of a unknown resistance only. तो मेरे ख्याल से मीटर ब्रिज अभी हम करके आए हैं, प्रिंसिपल भी आपको उसका पता है मीटर ब्रिज का, ठीक है। मीटर ब्रिज का प्रिंसिपल क्या होता है, सेम एज व्हीटस्टोन ब्रिज होता है, तो वैसे कर सकते हैं। एंड uh, अभी स्लाइड वायर का एक हम डायग्राम बनाया है तो उसको यहाँ पे बनाना है। एंड ये क्वेश्चन अभी 2020 में ही आया था भाई, ठीक है, अभी पिछले साल ही। चलिए आगे दिया हुआ है derive the condition of a balance for Wheatstone bridge, मतलब व्हीटस्टोन ब्रिज के लिए बैलेंस कंडीशन आपको फाइंड आउट करने के लिए बोल दी है। चलो इसको कर लेते हैं एक बार, फिर इलेक्ट्रिक पावर पर चलेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन आया था 2020 के अंदर ही आया था, एक नंबर में क्वेश्चन आया था, तीन नंबर वाले में ये पूछा गया था, ठीक है। होता क्या है यहाँ पे देखो, करंट मैंने क्या किया, पहले सबसे पहले यहाँ पे पूरा एक सर्किट बना दिया है जिसमें ये P है, ये Q है, ये R है, ये S है, एंड ये करंट की डायरेक्शन दिखा रखी है। इधर I one जा रहा है, इधर आई टू जा रहा है, इधर I one जा रहा है, इधर आई टू जा रहा है। क्यों जा रहा है? क्योंकि अगर मैं इसको बैलेंस मानूंगा कि बीच में करंट जीरो है तो मेरा करंट I one यहाँ से चला तो I one पहुँचेगा, आई टू चला तो आई टू पहुँचेगा, ठीक है। एंड जब भी क्या होता है, जब बैलेंस होगा ना, अब क्या बोल रहे हो कि गैल्वेनोमीटर ब्रांच में जो करंट होगा वो जीरो होगा। जीरो कैसे हो सकता है कि अगर यहाँ पे और यहाँ पे जो पोटेंशियल हो वो सेम हो, यही बात होगी ना। तो वो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ, देखो एट बैलेंस आई जी कितना होता है जीरो, तो इसका मतलब है कि V B is equal to V D है, मतलब बी पॉइंट पे जो पोटेंशियल है डी पॉइंट पे जो पोटेंशियल है वो इक्वल है। तो हमने इसको बस लिखना है, तो कैसे लिख दिया उसको, वी बी वी डी को। पहले मैं लेफ्ट हैंड साइड से लिख रहा हूँ, पहले लेफ्ट हैंड साइड से लिखा मैंने, कैसे लिखेंगे, V A minus V B से, ठीक है, और साथ में नीचे वाले की तरफ V A minus V D से। तो यहाँ से आपके पास कॉमन सी बात है कि वी को कैसे लिखते हैं, I R से लिखते हैं, तो I one P is equal to हो गया किसके, आई टू are के इक्वल हो गया, ठीक है। तो यहाँ से हमने I one I to की फॉर्म निकाल ली, आर बाई पी बन गया, फर्स्ट इक्वेशन आ गई। इसी तरह से आप राइट हैंड साइड से निकाल दो, इसी इसी तरह से आप कहाँ से निकाल दो, राइट हैंड साइड से निकाल दो, रुकिए इस साइड से निकाल दो आप, इस साइड से, ये वाली साइड से, इधर से। तो यहाँ की पोटेंशियल लिखी क्या, V B minus V C is equal to किसके इक्वल होगा, V D minus V C के इक्वल होगा, ठीक है। तो V B minus V C मतलब है तो पोटेंशियल कैसे लिखेंगे, I R से लिखेंगे, तो I one Q लिख दिया, आई टू एस लिख दिया। तो यहाँ से भी I one I to की फॉर्म बना ली, एंड इनको कंपेयर करने के बाद आफ्टर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हमारे पास मिल जाएगा P by Q is equal to R by S, P by Q is equal to R by S हमें मिल जाएगा, ठीक है। तो ये था आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। एंड बात करें पावर की, अभी हमने बात की थी कि किसी सर्किट या वायर में से जब आपको करंट पास करना होता है तो सोर्स को क्या करना पड़ता है, चार्ज को फ्लो कराने के लिए काम करना पड़ता है। एंड वो काम की जो रेट होती है, उस काम को करने की जो दर होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक पावर बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं, electric power. The electrical energy produced और consumed per unit time is called electric power denoted by P. ठीक है, तो बस लिख देंगे कि पी क्या हुआ, ई बाई टी हो गया। एंड ई क्या होता है, मीन्स डब्ल्यू वही तो है, तो डब्ल्यू क्या हुआ, वी क्यू, नीचे है टाइम, तो क्यू बाई टी को क्या बोलते हैं, आई बोलते हैं। तो यहाँ पे पावर क्या हो गया आपके पास, वी आई हो गया, सिंपल है। ठीक है, तो बस इसके बाद पी को वी आई लिखते हैं एंड I को I R लिखते हैं, तो सॉरी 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 we को I R लिखते हैं, वी को लिखते हैं I R. तो यहाँ पे हम वी की वैल्यू रखेंगे तो I R square बन जाएगा, I R क्या बन जाएगा, स्केयर बन जाएगा। अगर हम आई की वैल्यू रखेंगे, आई की वैल्यू, तो वो क्या बनेगी, आई की value V by R, but यहाँ पे स्केयर है तो V square by R square and R square इस आर से कट जाता है, तो that's why हमारे पास बच जाता है V square by R. Clear है। एंड ये जो एस आई यूनिट है, वोट है, इसकी पावर की वोट होती है। अदर यूनिट्स है जैसे कि किलो वोट को हम इस तरह से लिख सकते हैं, हॉर्स पावर 746 वोट, मतलब इस तरह से हम लिख सकते हैं। अगर पावर पैरेलल में अगर हम बात करें तो पावर डायरेक्ट ऐड होती है, एंड सीरीज में अगर हम बात करें तो इस तरह से लिखी जाती है। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं, सब चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। एंड आगे चलते हैं Joule's law of heating effect. Joule's law of heating effect में क्या है कि क्या होता है कि जब भी किसी सर्किट में से, फिलामेंट में से करंट जाता है कुछ टाइम टी के लिए या डी टी के लिए, एंड उसका रेजिस्टेंस कुछ आर है, तो वहाँ पे एक हीट जनरेट होती है जिसको हम इस तरह से लिखते हैं, H is equal to I square R T से लिखते हैं। किस तरह से लिखते हैं, H is equal to I square R T से लिखते हैं। एंड जूल जो है वो एक वर्क है एक तरह से, हीट, हीट जो है जूल, जूल्स लॉ है जो, ठीक है, मतलब ये एक वर्क है, तो ये इसका मतलब कि इनकी जो यूनिट होगी वो जूल होगी। क्या यूनिट होगी इनकी, जूल होगी। ठीक है, तो इस तरह से आप इनको लिख सकते हैं कि इनकी यूनिट क्या होती है, इनकी यूनिट जूल होती है, ये लिखी हुई है जूल। अगर हम कैलोरीज की बात करें तो वन कैलोरी किसके इक्वल होता है, 4.2 जूल के इक्वल होता है। तो मतलब अगर हम जूल को कैलोरी में लिखना चाहते हैं, इस जूल को अगर कैलोरी में लिखना चाहते हैं तो आई स्क्वायर आर टी को डिवाइड कर देंगे किससे, जूल से डिवाइड कर देंगे। ठीक है, कि उसके नीचे चली जाएगी एंड ये बन जाएगी कैलोरी। समझ में आ गया, आ गया भाई, आ गया, चलिए बिल्कुल सही है। अब इसके बाद एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपके पास, ये रहा previous year question. The resistance of a metal wire increases with increasing temperature on account of decrease in relaxation time. क्योंकि देखो क्या होता है, रेजिस्टेंस जब किसी वायर का बढ़ाया जाता है तो रिलैक्सेशन टाइम क्या हो जाता है, रिलैक्सेशन टाइम घट जाता है, क्योंकि जल्दी जल्दी टक्कर लगती है, जल्दी जल्दी टक्कर लगती है। तो that's why यहाँ पे ये ऑप्शन लिखा हुआ है कि डिक्रीज इन रिलैक्सेशन टाइम, तो ऑप्शन आंसर होगा आपका बी। क्लियर है, चलिएगा। अगर हम बात करें कुछ टॉपिक्स की, मतलब जो टॉपिक्स आपके बोर्ड में सिर्फ न्यूमेरिकल की तरह आते हैं, उनका नो डेरिवेशन होता है, मतलब नो डेरिवेशन रिक्वायर्ड, No derivation, only formula used. तो वो ये है आपका टेम्परेचर कोफिशिएंट का। तो आपको एक फॉर्मूला याद कर लेना है कि आर टी, आर टी मतलब resistance at temperature T is equal to R naught resistance, resistance at zero degree Celsius, या फिर आप इनिशियल बोल सकते हो किसके इक्वल, मतलब ये आर टी किसके इक्वल है, R naught plus alpha. Alpha जो है टेम्परेचर कांस्टेंट होगा, टेम्परेचर कांस्टेंट होगा जिसकी यूनिट केल्विन इनवर्स होती है। क्या होती है? केल्विन इनवर्स होती है। एंड इसी तरह से आप इसको रेजिस्टिविटी के लिए लिख सकते हो। बस इसको आपने याद कर लेना है और कुछ नहीं करना कि आर टी क्या होगा, आर नॉट के, मतलब आर टी किसके इक्वल होगा, R naught bracket one plus alpha T. T जो है वो, ये जो टी लिखा हुआ है, ये टी, ये इस तरह से भी होता है, टी माइनस टी नॉट होता है, मतलब ये टी जो होता है वो टी माइनस टी नॉट होता है, मतलब टेम्परेचर फाइनल इनिशियल ऐसे। तो कुछ खास बातें हैं उनको पढ़ लेते हैं कि जैसे हम बात करें जो अल्फ़ा होता है, टेम्परेचर कोफिशिएंट जो होता है वो पॉजिटिव होता है किसके लिए, मेटल के लिए। क्यों? क्योंकि रेजिस्टेंस इंक्रीज होने से टेम्परेचर इंक्रीज हो जाता है। एंड ये नेगेटिव होता है किसके लिए, इंसुलेटर के लिए, एंड साथ में सेमीकंडक्टर के लिए, क्योंकि रेजिस्टेंस डिक्रीज होने से क्या हो जाता है, रेजिस्टेंस डिक्रीज होता है किसके इंक्रीज होने से, टेम्परेचर के इंक्रीज होने से। किसमें ये केस किसमें होता है, ये केस होता है हमारा सेमीकंडक्टर में। सेमीकंडक्टर में क्या होता है, जितना टेम्परेचर ज़्यादा होगा उतना वो कंडक्ट करता है, उतना वो कंडक्ट करता है। And unit of alpha is kelvin inverse, unit of alpha is kelvin inverse, ठीक है। तो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, डाले हुए हैं मैंने यहाँ पे भाई, तो इन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एक बार ट्राई जरूर करिएगा, बहुत ही आसान हैं ये क्वेश्चन, ठीक है। एंड बस कैलकुलेट करिए, बहुत सिंपल है। तो ये था आपका बैटल बैच की आठवीं क्लास। एंड इस बैटल बैच की आठवीं क्लास के अंदर आप हमने जो अपना चैप्टर है सेकंड, सॉरी सेकंड नहीं थर्ड चैप्टर है करंट इलेक्ट्रिसिटी, उसको पढ़ लिया। उससे पहले ये सारा पोर्शन हमने ख़त्म कर लिया था। तो आई होप कि आपको मज़ा आया होगा, पढ़ लिया होगा आपने अच्छे से, ठीक है। बस मैं तो यही बोलूँगा कि भाई, मैं तो यही बोलूँगा कि जैसे आप लोगों की हेल्प हो रही है, दूसरों की हेल्प करो, एंड सभी की हेल्प हो, फ्री ऑफ कॉस्ट हेल्प हो। रिवीजन हम यहाँ पे कर रहे हैं, जिन बच्चों को को डिटेल के लिए जाना है, डिटेल पढ़ में पढ़ना है, उनको वन शॉट मैंने करवा रखे हैं, चैनल पर अपलोडेड हैं, प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो वहाँ से आप देख सकते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यहाँ पर इस बैटल बैच के अंदर जो कि आठवीं क्लास थी, इसमें सर हम क्या कर रहे हैं, रिवीजन कर रहे हैं। तो आई होप कि वीडियो आपको समझ में आ गई होगी, लेक्चर आपको समझ में आ गया होगा, अच्छे से रिवीजन कर ली होगी। तो इसी के साथ इस वीडियो को करते हैं समाप्त, मिलते हैं हमारी नई वीडियो में। Thanks for the watching, God bless you all, have a nice day, bye bye, take care.